इसमें हमने 9 और 5 बताया था 9 and 5 यह न 5 under study हैं यह भी क्या हुआ है इसको संसोधित किया गया है modify किया गया है इसमें हमने आपको 7 जीले बताया थे और इसमें 3 ठीक है तो यह हमने बताया था ये कुल्हान कमिस्णरी के अंतरगत आता है फिर हमने आपको बताया था कि इसमें लिखना क्या है तो इसमें लिखना आपको है important features तो important features में हमने सबसे पहला जो बताया था लिखने के लिए वह soil pattern सबसे इस फ्रेम बनाया था हमने soil pattern हमने बताया था मिट्टी का प्रति रूप हम लोग पढ़ रहे थे सबसे पहला zone जो है central इसेंट्रल और इस्टर्ण इस्टर्ण प्लेट्ट्यू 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 है ना एग्रो क्लाइमेट जोन और इसमें हमने बताया था एक फ्रेम बनाई यह सब में इसी फ्रेम के तहत लिखना है हमने यह भी बोला था सबसे पहले हमने बताया था कि यह जो सेंट्रल और इस्टर्ण प्लेट्ट्यू एग्रो क्लाइमेट जोन है उसमें सॉयल जो है सॉयल में थोड़ा वेरियेशन है थोड़ा उसमें क्या बोलेंगे मतलब वेरियेशन है हम लोगचेंजे उसमेंद्एख रहे है सब जगगाएवन हैं हमने आपको बताया था कि इसमें लाल मित्टी लाल Мित्टी है ना फिर आपको बताया था बलुई मित्टी लाल हो बलुई के बलुई मित्टीbbe बुकारो धनंबाद वाले एरिया में राची में लाल मिट्टी है बलूई उसके बाद फिर हमने आपको बताया था काली लेटराइट छुड़ गया था लेटराइट मिट्टी भी लिख लीजिए क्योंकि लेटराइट मिट्टी भी यहां पाया जाता है हम बताया थे हम जब आपको पढ़ाया थे तो हम बताया थे राजमहल क यह पूर्वी भाग में लेटराइट सॉयल भी पाया जाता है और यहां पर जलोड कि जलोड मिट्टी ठीक है तो इतना कुछ हमने आपको बताया था ठीक है समझ रहे ना तो कि यह हमने मिट्टी का पैटर्न बताया था दूसरा जो हम लोग को लिखना यह है वो है दूसरा जो फ्रेम के अंतरगत हम लोग जिसकी चर्चा करेंगे वो है वर्षा प्रतिरू रेनफॉल पैटर्न रेनफॉल पैटर्ण वर्षा प्रतिरूप यहां पर सबसे पहला चीज पर हमको देखना है कि यहां वर्षा का मुख्य स्रोत क्या है मौनसून है हमने बताया था हना पहले भी हमारे जहर्खन का वर्षा का मुख्य जो सोर्स है वो मौनसूनी वर्षा है तो यहां पर हम लों लिखेंगे इसका रेंफॉल पैटर्न में कि यहां मौनसून मौनसूनी वर्षा जो है वो लेट से आता है देर से आता है देर से आता है और पहले चला जाता है पहले वो वापस लौट जाता है मतलब यहां पर अब क्यूं ऐसा है भाई ऐसा क्यूं है क्योंकि हम जानते हैं कि जार्खंड को जब हम देखेंगे तो जार्खंड में जो जो रेंफॉल है बंगाल की खाड़ी से आता है तो यह इधर से आता है सबसे पहले यह वाले एरिया में आता है फिर दीरे दीरे आगे बढ़ता है तो लेट हो जाता है तो कव 10 पहले हैं मतलब हम इसको कहा सकते हैं मौनसून कम स्लेट एंड ऑनियलियर मौनसून कम स्लेट और जाता है एर्लियर आता है आपका पहले और जाता है देर से ठीक है दूसरा चीज हम लिखेंगे कि ये वर्षा जो है अनीवन होता है सेकेंड वर्षा अनीवन है मतलब ऑनीयमित होता है यहां पे हैना कभी बहुत जादा और कभी बहुत कम यह हो गया ऑनीयमित और अनिस्चित दो word यूज करेंगे uncertain और यह uneven होता है दोनों चीज़ होता uncertain भी और uneven भी uncertain, uneven 까いきます उसका कोई regular नहीं है और कभी आया, कभी एक महिना सुखा हो गया, कभी एक महिना वो बारिश हो गया ठीक है? उसके बाद यहाँ पर 80% जो है रेन वो जो रेनफॉल है जो वर्षा है वो मौंसून से होता है और बाकी जो है वो हमने आपको बताया था पहले भी नौर्वेस्टर से भी वर्षा होता है मई के मईने में तो ये भी लिखेंगे इसकी भी चर्चा करेंगे आप पॉइंट आउट कर लीजे से ऐह तो एक तो मौन्सून ब्रजा होती है जिए और खुवर्शा होती है मने नार्षेटर जो होता है वहाँदी अर्टिफान के साथ सांडिब टुफान के साथ तो नर्षेटर रेंफाल और सो ऑप तग्वित थंडर स्टॉर्म यहां का एक बहुत बड़ा कि नौर्वेस्टर से भी बारिश होता है और आंदि और तूफण के साथ होता है ये और वर्सा को हम आपको एक सबית अब इसको प्री मौन्सून भी वोलते हैं प्री मौन्सून मने पाहले भी पीटी वाले बारिश होता यह माई में होता है तीक है है यह वर्सा का प्रतिरूप है अब एक है औस तो वार्सिक वर्सा इस च्छितर की कितनी होती है सारा कुछ मैंने अपडेट किया है औस वर्शा जो होती है वो औस वार्सिक वर्सा यहां का है 142 से 140 bit 140 150 centimeter 140 40-152 cm average annual rainfall is 142-152 cm यह आप rainfall pattern की बात करेंगे ठीक है एक मिनट हो किगा यह आपका rainfall pattern हो गया उसके बाद हम लोग बात करेंगे यहाँ पे अगला जो third point है third point जो होगा इसका वो आप चर्चा करेंगे फसल प्रती रूप फसल crop crop pattern यहाँ पर फसल प्रती रूप crop pattern की बात हम लोग करेंगे फसल किस तरह का फसल यहाँ पे होता है ठीक है तो यहाँ पे जो फसल होता है आप जान रहे हैं rice तो होगा ही wheat में लिखा हुआ है हम एक बार केवल बोल दे रहे है धान या चावल गेहू एक दो चीज़ और है जो यहाँ पे होता है जो जारखन में सबसे ज़्यादा होता है आलू यह यहाँ पे लिखेंगे अरहर पोटाचो अरहर और कपास राजमहल में काली मिट्टी पाई जाती है और उस काली मिट्टी में कपास की भी खेती होती है आप यह चीज़ जानते हैं ठीक है ना समझ रहना तो आप चावल गेहूं कपास है ना अरहर सरसो रागी सरसो भी होता है सरसो रागी ठीक है यह सारे यहाँ पे होते हैं इत्यादी ठीक है समझ रहना उसके बाद यहाँ पे इतना कुछ आप चर्चा करेंगे क्या क्या करेंगे आप एक तो मिट्टी के बारे में लिखेंगे दूसरा आप लिखेंगे यहाँ पे वर्षा प्रती रूप कैसा है तीसरा आप लिखेंगे यहां मुख्य फसल क्या है चौथा वाटर एबेलेबिलिटी जल की उपलब धता जल की उपलब धता वाटर एबेलेबिलिटी हना कितना वाटर एबेलेबल होता है मिट्टी में जो क्रिसी के लिए आवस्यक है तो याद रखिएगा कि यहां काली मिट्टी को छोड़के बाकी सभी मिट्टी का जल धारन चमता जो होता है जल धारन चमता क्या होती है कम होती है जल धारन चमता लो है water holding capacity of this reason is quite low water holding capacity of this reason is quite low जल धारन चमता कम होती है केवल काली मिट्टी को छोड़के except black soils काली मिट्टी को छोड़कर क्योंकि आप जानते हैं काली मिट्टी सबसे आदा जल को धारन करके रहता रखता है तो काली मिट्टी को छोड़के बाकी सभी इस पूरे प्रदेश की water holding capacity जो है वो लो है quite low इसी कारण अब देखिए water नहीं है ध्यान से सुनिएगा जल जब होता है water जब होता है तो वो क्या करता है मिट्टी में जो पोसक तत्तों है उसको जोड़के रखता है उनको डिकम्पोज होने नहीं देता है तो चुकी यहां का जल धारन चमता कम है इसलिए fertility भी क्या है fertility is also low इसका उपजावपन इस प्रदेश का उपजावपन भी थोड़ा कम है इस प्रदेश का उपजावपन भी अपेक्शाकृत कम है तो यह लिख सकते हैं आपकी यहां की जल धारन चमता कम है इसलिए क्या है जल धारन चमता कम होने के कारण ठीक है यहां पर जो है यहां की fertility जो है बिल्कुल मतलब कम है ठीक है इतना कुछ आप लिखेंगे इसी फ्रेम में सब को लिखेंगे जितना भी है उसके बाद इसका हम लोग बात करेंगे और जैविक संधात अगला लिखेंगे और जैविक संधात और बायोटिक स्ट्रेसेज के बारे में हमने आपको बताया था अबायोटिक स्ट्रेस मिंस होता है वैसे प्राकृतिक आपदाएं जो इसपेसली क्रिसी के लिए हानिकारक होता है तो यहां पर अबायोटिक स्ट्रेस जो है सबसे पहला जो है वह ड्राउट है सुखा क्योंकि यहां का वर्सा बपर ते रूप देखे यह कहीं कहीं आपके रेनफॉल रेन पॉल पर डेपंड करता है रेनफॉल हमने शुरू में ही लिखा मतलब होता है कभी आया कभी गया कभी जादा हो गया कभी कम बया तो जीस साल वर्षा कम होती है खास प Warsaw करके जब अल नीनों करपे होंके जोग्रोफी में और हम भी पढ़ाएं अलनीनों उफाक्त के कारण क्या होता है यहां पी यह मौंसून जब Кमजोर पढ़ जाता है तो यहां ड्राउट की समझ्या भी होती है और आप पढ़े भी होंगे, जारकंड के सभी जीले सुखे से प्रभावी थे, तो सुखा तो सब में आप लिखेंगे, ठीक है, तो यहां सुखा, दूसरा, जो पहला हो गया सुखा, ठीक है, सारे नोट्स में हमने एक्स्प्लेइन किया है, हाँ बोलिये, कोई कोश्चन कर र म्रदा अप्रदन, स्वाइल इरोजन भी यहां का मुख्य प्राब्लम है, स्वाइल इरोजन, और आप जानते हैं, सबसे ज़्यादा जारकंड में, साहेब गंज, साहेब गंज, है न, सफर्स फ्रॉम मैक्सिमम स्वाइल इरोजन, साहेब गंज सफर्स फ्रॉम मैक्सिमम स् तीसरा फ्लेस्ट यह भूता है चुकिंग कि अहां का जो जैविह हां बोलिए हलो है चलिए है यहां पर आकस्मिक बार की बी समस्या है देखिए जैसे है कास्मी यह तो जान रहे हैं सूखा जब आता है तो फसल नस्ट हो जाते हैं म्रदा प्रदन भी फसलों को नस्ट करता है फसल उगने नहीं देता है ठीक से हैं अम्रदा प्रदन के कारण उपजाउपन मिट्टी की क्या हो जाती है कम हो जाती है तो कहीं न कहीं वह एक्री कल्चर को इफेक्ट करता है फ्लेस फ्लड भी एफेक्ट करता है माली जे किसी साल बाढ़ा गया अचानक गंगा नदी में बहुत पारिश हो गया बाढ़ा गया तो क्या होता है फसल का फसल नस्ट हो जाता है तो इसको भी आजयाविक संघात में हम शामिल करेंगे ठीक है उसके बाद आपका तो यह तीन तो आप यह भी पढ़े होंगे कि यह हमारा यह जो है यह जो छेत्र है वो एक मिनट यह जो है यह जो है यह जो होता है नार्वेस्टर प्रभावित छेत्र होने के कारण भी क्या होता है कि यहां पर कभी कभी गर्मी के दिनों में बहुत क्या होता है नार्वेस्टर से अच बजरपात की भी समस्या है बजरपात थंडरिंग है ना और जहां पे बजरपात होता है वो पूरा फसल का फसल को जला देता है पूरा फसल का फसल को जला देता है तो आप बजरपात को भी निख सकते हैं थंडरिंग जो थंडरिंग होता है है ना चुकि हमने बताया है नौर कि यहां बजरपात की भी समस्या है ठीक है तो यह सारा कुछ इसका अबायोटिक स्ट्रेस है ठीक है चलिए उसके बाद कि उसी तरह हम लोग चर्चा करेंगे इस छेत्र का पश्मी पश्मी क्रिसी पठारी क्रिसी जलवाईू प्रदेश तक है वेस्टर्ण प्लेट्यू अग्रोकलाइमेट जोन थयुँक्न चर्चा करेंगे तो इसमें भी हम लोग सबसे पहले पैटर देखेंगे इसका पिसको बनाईयेगा सौइल पैटर कि फीगर बनाईए सब लोग फीगर बनाईए यह वाला छेत्र तो यह आप जानते हैं यह पाठ छेत्र है तो यहां देखिए यह पूरा जो छेत्र है यह पूरा छेत्र में लाल मिट्टी है स्वाइल पैट्रन पहला और यह वाला छेत्र में लेटर राइट मिट्टी है ठीक है तो मिट्टी स्वाइल पैट्रन में लिखेंगे कि इस प्रदेश में लाल मिट्टी की प्रधानता है इस एक्सेप्ट पार्ट रीजन पार्ट चेत्र को छोड़ कर इसका अधिकांस भाग जो लाल मिट्टी से अच्छा दी थे पाट छत्र में कौन से मिट्टी है लेटर राइट मिट्टी है इसको लैंग्वेज में लिख देना है है ना बस थोड़ा इतना लिख के और फीगर में आप दिखा दीजिए तो यह हो गया इसका स्वाइल पैटर्ण ठीक है उसके बाद यहां पर हम लोग बात करेंगे दूसरा हम लोग बात कर रहे थे रेन्फॉल पैटर्ण रेन्फॉल पैटर्ण दूसरा वर्षा प्रती रूप रेन्फॉल पैटर्ण यहां भी मौनसूनी वर्षा होती है मौनसून में सोर्स ऑफ रेन्फॉल इस मौनसून वर्षा का मुख्य स्रोथ है लेकिन हमने यह ध्यान से देखे लेकिन पार्ट छेत्र जो होता है पार्ट छेत्र जो है सीतकाल सीतकाल में भी वर्षा प्राप्त करता है पार्ट रीजन और यह आप जानते हैं आप लोगों ने जलवायू जार्खन का पढ़ा होगा तो आप यह पढ़े थे कि यह जो पार्ट छेत्र में यह वर्षा सीतकाल में विंटर सीजन में होता है व थिए यह अबजेक्टी में पूछे जा सकते हैं आपके जारखन में पारत्चेत्र में कहां पर सीट कालिन वर्सा होता है तो पार्ट छेत्र में किससे होता है पश्मिविछोक से होता है वेस्टरली विंड से होता है ठीक है समझ रहना और यह भी आप जानते हैं ना इसी लिए यहां पर लेटराइट मिट्टी पाया जाता है क्योंकि आप जानते हैं कि जहां वर्सा बहुत अधिक होती है वहां मिट्टी में लेटराइजेशन की क्रिया होती है और valuable minerals जो होते हैं वो उपर रह जाते हैं है हलो है ठीक है तो यहां आइरन और आइरन और एलमूनियम के जो मिनरल से जो उपर रह जाते हैं वो क्या वो जो होते हैं वो उसी उसी से लेटर राइट मिठी का फॉर्मेशन होता है तो कहीं न कहीं यहां पर अधिक वर्सा अधिक वर्सा जो है वो कहीं न कहीं लेटराइजेशन को create करता है और लेटराइजेशन से फिर कौन सी मिट्टी बनती है लेटराइट मिट्टी बनती है तो याद रखेगा रेंफॉल पैटर्न में आप लिखेगा कि यहां भी वर्सा का मुख्य जो स्रोत है मौनसून है लेकिन पाट छेतर में सीतकालीन वर्सा ह यहां पर ठीक है लेटराइट मिट्टी पाई जाती है तो यह आप लिखेगा यहां का एवरेज इन्वल रेंफॉल को अब यहां पर एवरेज इन्वल रेंफॉल जो होता है वह आपका 128.5 लिख लिए जिए औस वार्सिक वर्षा वासत वार्सिक वर्षा जो इस श्यत्र म 5.5 cm से 130.8 cm यह नया अपडेशन है मेरा अपडेट हमने किया है क्योंकि वर्षा प्रति रूप घटा और बढ़ता रहता है और और औस वर्षा औस वार्सिक वर्षा तो यह आप लिखेगा ठीक है अच्छे यहां जो रेंफॉल है वो भी अन इवेन है वो भी अन इवेन है एंड क्या है अंसर्टेन इतना ज्यादा अंसर्टेन है कि आप देखेगा पलामू गढ़वा वाले छेत्र में सालों भर मतलब वो सुखा प्रणों छेत्र है ड्राउट प्रॉन एरिया है वो ठीक है तो उसको यहां नहीं लिखेंगे वो अजैविक संघात में लिखेंगे अब लिखेंगे यहां का वर्सा भी ऑणी और शित मौन जो वर्षा है वो दोनों है ठीक है को उसके बाद यहां पर लिखेंगे यहां पर यह हो गया वर्षा प्रतिरूप मतलब मौनसून से वर्षा होती है लिखेंगे और पार्ट रीजन में विंटर में रेनफॉल होता है यह होता है जो भुमद्य सागर से वह पस्वी विच्प आता है और हमारे जारखन में भी वर्षा करता है लेकिन यहां भी वर्षा आनिश्चित होता है उसके बाद हम लोग जो है उसके बाद यहां पर हम लोग बात करेंगे मेन क्रॉप्स मुख्य फसल मेन क्रॉप्स मुख्य फसल यहां का मेन क्रॉप्स जो है वो वही है पैडी, धान, मक्का गेहूं दलहन पलामू वगरा में दलहन तिलहन, ओयल सीड पलसेज ओयल सीड पैडी, मैज, विट ओयल सीड, पलसेज ठीक है और यहां पर एक चीज और है पात छेतर में जो है आप पढ़ें जानते होंगे ग्राउंड नट ग्राउंड नट खूब होता है बादाम, जिसको बादाम बोलते है ग्राउंड नट और फल नाशपाती वगरा पियस वगरा वहां होता है फल और सबजी तो यह लिखेंगे आप यहां पर दान, मक्का, गेहू, दलहन, तिलहन यहां पर ऐसे लिखेंगे बादाम, बादाम खास करके कहां, पाट छेतर में पाट छेतर में ठीक है, तो इस तरह से यहां के मुख्य फसल है, ठीक है ठीक है उसके बाद फिर हम लोग बात करेंगे अगला जो है, वो वाटर होड़ वाटर अबलेबिलिटी वाटर अबलेबिलिटी जल की उपलब धता हमने आपको बताया था की उपलब धता केवल काली मिट्टी का वाटर होल्डिंग केपसिटी अधिक है चुकि यहां अधिकांस लाल मिट्टी है तो लाल मिट्टी का वाटर होल्डिंग केपसिटी बहुत कम होता है तो लिखेंगे यहां का लाल मिट्टी अधिकांस मिट्टी लिचिंग जो लेटराइट मिट्टी है दोनों का दोनों मिट्टी का जो जल धारन चमता वो काफी कम होता है लिख लिजे दोनों मिट्टी की लाल मिट्टी और लेटराइट दोनों मिट्टी की जल धारन चमता fertility of soil is also low समझ रहना क्योंकि जब तक मिट्टी में जल धारन करने की छमता नहीं होगी उसमें जो nutrients हैं उसमें जो पोसक्तत्व हैं वो क्या होंगे प्रेजेंट नहीं होंगे यदि मिट्टी में water holding capacity कम है तो जो nutrients हैं पोसक्तत्व हैं वह होजाते हैं वह अपघटित हो जाते हैं और पोसक्तत्व की कमी हो जाती है तो कहीं ना कहीं जयल जो है water जो है वह fertility के लिए responsible है तो यहां आप इसको ऐसे लिखेंगे इसी कारण इसकी उपजाऊपन जो होती है वो कम है ठीक है उसके बाद फिर हम लोग चर्चा करेंगे यहां पर इसके अब आयोटिक स्ट्रेस और जैविक संधाथ और जैविक संधाथ की बात करेंगे सबसे पहला चीज जो संधाथ है इसका वो देखिए चुकि यहां अधिकान भाग में लाल मिट्टी है और लाल मिट्टी जो होता है वो मिट्टी अमली होता है तो मिट्टी की अमलीयता एसी डिटी अप सॉयल सबसे बड़ा इसका अब आयोटिक स्ट्रेस है जिसके कारण यहां का एग्री कल्चर जो है वो अच्छे बेटर कंडिशन में नहीं है तो यह लिखेंगे मिट्टी की अमलीयता नोट्स में एक्स्प्लेइन किया हुआ है कि मिट्टी की अम और इसका उपजाऊपन भी कम है ड्यू टू एसी डिटी अप स्वाइल दू टू एसी डिटी अप स्वाइल एस वेल अज प्रोड़क्टिविटी अफ एग्री कल्चर इस कॉइट लो ठीक है दूसरा जो इसका संघात है ध्यान से सुनिएगा भूस खलन भूस खलन लैंड इस लाइडिंग वह मृदा च्छरन या मृदा का अप्रदन क्योंकि पार्ट रीजन आप जानते हैं जारकन का सबसे उचा च्छेत्र है और बरशात और बारिश भी बहुत जादा होता है तो बारिश जादा होने के कारण क्या होता है कि लैंड का स्लाइडिंग होता है जानते होंगे जब मिट्टी के उपरी परद का च्हरन होता है और इसका आुप तीसरा जो है वो ड्राउट कर लेकिन यहां पर सुखा यहां पर आपको दो बाते करनी होंगी पाथ शेय कुछ भाग जो है सुका पलामू गणवा गुमला यह सब जगह में पड़ता है लेकिन पाथ चयाहतर में शुका नहीं पड़ता तो यहां पर आपको लिखना पड़ेगा कि समपार्ट इसका कुछ भाग जो है समपार्टीज ड्राउट प्राउट प्रोन एरिया कुछ भूमी लिख सकते हैं कुछ छेत्र जो है सुखा प्रणो छेत्र है सुखा प्रणो छेत्र है सम पाटीज क्या है ड्राउट प्रो नेरिया ड्राउट प्रो नेरिया and rest part is है ना rest part एक मिनिट but rest part is normal normal होता है rest part सामान ने normal क्योंकि यह जासे पाट छेतर जो है पाट छेतर नॉर्मल होता तो आप लिख सकते हैं कि कुछ छेतर जो है some part is drought prone area and rest part is normal just for example part reason कुछ छेत्र सुखा प्रणों छेत्र के अंतरगत आते हैं जबकि कुछ छेत्र जो होते हैं वो सामाने होते हैं कुछ छेत्र सामाने होते हैं ठीक है उसके बाद यहां पर आकस्मिक बार वगरा नहीं आता है आकस्मिक बार वगरा यहां पर आप नहीं बोलेंगे उसको है ना वह आकस्मिक बार जो है केवल यहां पर देख लीजे मैं बताता हूं फ्लस अच्छे इसको फिर बताऊंगा है ना तो यह तीन-चार ऐसे हैं या फिर से समझ लीजे सबसे पहला यहां का जो जो अबायोटिक स्ट्रेस है जो वहां के अग्रिकल्चर को हार्म करता है जो वहां के ख्रिसी को नस्ट करता है अग्रिक हार्मफूल है वहां के अग्रिकल्चर के लिए वो है सबसे पहला जो है वो है आपका हमने बताया अमली मिट्टी अमली मिट्टी के कारण क्या होता है उसका यहां भूज खलन वह म्रदा छरन या म्रदा अप्रदन यह दूसरा है तीसरा सूखा ड्राउट लेकिन कुछ छेत्र जो है वह सूखा प्रणव छेत्र हैं और कुछ जो है सामान ने हैं यह हो गया उसके बाद हमने चौथा क्या बोला ठीक है चौथा हमने क्या बोला आपने नोट किया है देखिए तो चौथा और नहीं बोले हैं तीन ही बोले हैं हम क्या तीन बोले हैं आचे चलिए एक मिनट चौथा देखिए चौथा देखिए यहां पर यहां पर लेटराइजेशन जिसको निचालन बोलते हैं लेटराइजेशन यह भी एक ऐसा संगहात है जो क्रिसी को क्या करता है नुक्सान पहुंचाता है क्योंकि आप जानते हैं कि सारे जितने भी मिनरल हैं मिट्टी के अंदर चले जाते हैं मतलब जहां जो क्रिसी के लिए उप्यूक्त नहीं होता और उपर का उपजाउपन खतम हो जाता है तो लिचिंग भी थोड़ा सा लिचिंग के बारे में वहां दिजिएगा इसको लेटराइजेशन या लिचिंग भी बोलते हैं do find फाच्वा फाच्वा जो a biotic stress या जयविक संगहात है वो हैν फ्रोस्ट फोलिंगो fluorทु फोलिंग क Inhale फ्रोस्ट मतलब पाणा पाला का इसाट एप फटो निरमान फोरमेशन यह कोठी हम जानते हैं कि पाटर चेटर में जो है सबसे ठंड़ा चेटर है तो थंडे के दिनों आप लिखें घए थंडे की दिनों में यहाँ पे पाला का भी प्रॉब्लम होता है frost falling frost falling also occurs in winter season frost fall fall also occurs in winter season in in our winter season in part reason or frost falling भी कही नहीं क्या होता है फसल को नस्ट करता है and this also destroy the large area of crop and the large area of vegetation और यह फसल का एक बहुत बड़ा हिस्सा को भी क्या करता है वो नस्ट करता है तो यह पांच जैविक संघात यहां है अब objective के लिए सवाल मैं बताता हूं आप note कर लिजिए पूछा जाएगा कि कौन सा क्रिसी जलवायू प्रदेश सबसे अधिक और जैविक संघात से प्रभावित है तो यही छित्र है यह केवल बार को छोड़के बाकी maximum सारा कुछ यहां पे है तो सबसे अधिक और जैविक संघात से प्रभावित छित्र है है ना the area which is most maximum affected area by abiotic stresses abiotic stress से वह maximum affected area है ठीक है आप इस तरह से इसको लिख सकते हैं चलिए उसके बाद हम बात करेंगे अब आज जा रही है ना आप लोगी की ठीक से चलिए अब देखिए अगला जो हम लोग बात करें हाँ हाँ बुलिए क्या बोल रहे हैं हाँ हाँ एरिया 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 दिखाना होगा है पोट य को इसका कितना एरिया है वह सुब रटने का चीज़ं मेरे नौट्स में आप एरिया दिखाएंगे एरिया वहाँ पर दिखाना पड़ेगा ठीक है कीजिए कि इनिका कैमरा ओन है हां हम लोग एरिया हम नहीं बता रहे हम एरिया वहां पर नोट्स में मिंसंड किये हुए है क्योंकि यहां पर सबसे बड़ा सबसे छोटा बता दिये और कितना एरिया है वह लिखा हुआ है ठीक है चलिए आगे बढ़िए अब देखे हम लोग करेंगे सबसे छोटा सबसेच छोटा यह है इसमें लोग बता था तीनस्तीन ढाते है ठीक है न कहां का हम लोग बात करेंगे कहां स्वाएल पैटर्ण के दिखिए यहां की मिट्टी का सबसे बड़ा एडवांटेज है लाल मिट्टी है लाल मिट्टी लेकिन उसमें धात्विक कन धात्विक कन मिस्रित साफिश को लिक सकते हैं मतलब चुकि आप जानते हैं कि यह चेत्र जो है उसमें तामबा लोहा से रिच एरिया है तो यहां का जो स्वाल पेटरन है उसमें लिखेगा इस एरिया इस कवर्ड बाई रेड़ स्वाल मिक्स्ट विथ मेटालिक पार्टिकल्स इसी कारण इसका उपजाउपन भी कम है उपजाउपन कम है दूसरा हम लोग जो चर्चा करेंगे रेन्फॉल पैटर है ना रेन्फॉल पैटर है ना रेन्फॉल यहां भी मौन्सून से वर्षा होता है मौन्सूनी वर्षा हाना में सोर्स ओफ रेन्फॉल इस मौन्सून है और एक चीज और यहां पर है यहां भी नौर्वेस्टर से वर्षा होता है क्योंकि यह समुद्र के लगभग क्या है नजदीक है तो यहां भी नौर्वेस्टर वर्षा होती है वर्षा नॉर्वेस्टर भी होती है दो होता है एक वर्षा मॉन्सूर और दूसरा नॉर्वेस्टर दोनों लिखेंगे ठीक है और एक चीज और लिखेंगे समुद्र से नजदीक होने के कारण यहां का की जो आदरता है वो पूरे परदेश में मैक्सिमम है this reason has maximum moisture due to ocean affected climate सागर से प्रभावित सागर प्रभावित जलवाई होने के कारण यहां की आदरता जो है काफी अधिक है आदरता काफी अधिक है ठीक है यह भी आप लिखेंगे उसके बाद आपका स्वाईल पैटर्न हो गया रेनफॉल पैटर्न हो गया थर्ड हम लोग बात करेंगे इसकी जल की उपलब्धता वाटर एबलेबिलिटी है ना यहां के मिट्टी का जो वाटर होल्डिंग केपसिटी वो भी लो है कहने का मतलब है कि पूरे जारखंड का वाटर होल्डिंग केपसिटी लो है तो जब लो है इसलिए फर्टिलिटी भी लो है तो वाटर होल्डिंग केपसिटी इसकॉइट and hence and hence soil fertility is also low soil fertility भी यहां का क्या है लो है समझे रहे ना उसके बाद एक और चीज है यहां का abundance of abundance of forest इस छेतर की एक मुख्य विसेस्ता यह भी है किया जंगल से यह वन से आच्छादित क्रिसी जलवायू प्रदेश है abundance of forest जैसे पुरहाट, सारंडा, कुल्हान यह सब वन से आच्छादित छेतर है पुरहाट, कुल्हान, सारंडा are covered by dense forest बहुत घाने वन से वह आच्छादित है यह इतना कुछ आप लिखेंगे उसके बाद मुख्य फसल मुख्य फसल आप लोग यह समझ गयाना कि लिखना क्या है मेन क्रॉप्स तो मेन क्रॉप्स भी आपका यहां पर है पैडी धान गेहूं जवार बाजरा याद रखेंगे जवार बाजरा अलसी जिसको लीन सीट बोलते हैं और भेजी टेबल अभी यह छेतर जो है इसमें यहां पर पटमदा पटमदा जो है पटमदा चांडिल में पढ़ता है वो सबजी की खेती के लिए फेमस है तो आप यहां पर क्या क्या लिखेंगे धान गेहूं मक्का जवार बाजरा ठीक है न और तिलहन और क्या है सबजी यह आप लिखेंगे ठीक है इतना कुछ है उसके बाद हम लोग यहां का एवरेज एनुवल रेंफॉल कितना है एवरेज एनुवल रेंफॉल यहां का 142 से 155 सेंटीमीटर है यह अपडेट किया हुआ डाटा है मेरा 142 से 155 सेंटीमीटर है ठीक है आप इसको लिखेंगे ठीक है समझ गया है उसके बाद एक और एडवांटेज यहां का है कि यहां यह एक ऐसा छेत्र है जो यहां नहर से खेती की जाती है है ना इरिगेशन फेसलिटी इस एवलेबल बाई कनाल इरिगेशन फेसलिटी इ इस छेत्र में उपलब्ध है ठीक है यहां का आप देखिए और जैविक संगार्थ और बाईटिक stress सबसे पहला तो यहां पर सुखा यहां भी सुखा का प्र similarities आप जानते हैं जारकण के सभी जीले सुखा प्रभावी थे क्यूं क्यों कि सभी जीले का जो वर्सा है वो अंसर्टेन और क्या है अंसर्टेन है और अनीवेन है इसलिए सुखा तो लिखेंगे हैं दूसरा आकस्मिक बाढ़ आप जानते होंगे पूर्वी सिंभूम खास करके जमशेदपूर फ्लेस फ्लड से अफेक्टेड है तो फ्लेस फ्लड तीसरा यहां पे भी लेटराइजेसन होता है निचालन यहां पे भी लिचिंग होता है क्योंकि आप पढ़े होंगे पीटी के लिए कि जार्खन में तीन जगा लेटराइट बिटी पाया जाता है तीन जगा तीन जगा लेटराइट स्वाइल और कौन कौन और लेटराइट स्वाइल वहीं पाये जाते हैं जहां वर्षा खूब होती है तो एक हमने आपको बताया है राजमहल के पुर्वी छेतर में लेटराइट लेटराइट मिट्टी पाये जाती है क्योंकि यहां लेटराइजेशन होता है पाठ छेत्र में लेटराइट मिट्टी और यहां पर लेटराइट मिट्टी जारखन में यह तीन जगा लेटराइट मिट्टी तो लेटराइट मिट्टी क्यों पाया जाते हैं क्योंकि यहां पर वर्षा सबसे जादा होती है तो यहा पर आप कह सकते हैं कि एक लेटराइजेशन या निच्छालन भी एक क्या है और जैविक संघात है लेटराइजेशन और लीचिंग is also laterization or leaching is also a biotic stress of this reason मतलब निचालन या laterization भी यहां का एक मुख्य जैविक संगात है क्यों? क्योंकि ये कहीं न कहीं मिट्टी के उपरी पोसक तत्वों को नस्ट करता है it destroys nutrients of upper surface of soil और जब इसका पोसक तत्व नस्ट हो जाते हैं तो ये क्रिशी की productivity को भी कम करता है तो ये भी leaching को जार्खंड का एक मुख्य अजैविक संगात माना जा सकता है और मिर्दा अप्रदन भी होता है soil erosion soil erosion भी यहां का एक abiotic stress है ठीक है तो इतना कुछ आप लिखेंगे समझ गया न? तो ये आप समझ गया होंगे क्रिशी जलवाईव प्रदेश क्या है इसकी मुख्य विसेस्ताओं का वर्नन करें यदि ऐसा आएगा जार्खंड का agro climate zone और इसका important features तो इतना कुछ आप लिखेंगे ये आप frame बना लिजिए मन में ठीक है चलिए समझ गया आप लो कहीं कोई दिक्कत है तो बोलिए कहीं कोई problem है तो आप बोल सकते हैं नहीं है चलिए अब दूसरा जो question बनता है topic है दूसरा topic है rain fed agriculture in जार्खंड heading दिजिए जार्खंड में वर्षा आधारित खेती syllabus में इसको वर्षा पारित लिखा हुआ है वर्षा पारित हिंद्ध हम बलिए कि हाँ है तो हम पस्मी विछोप को वहां पर हम कहीं पर लिखे यह नहीं न लिखे हैं कि वह आजयाविक संघात है हम वो तो नहीं लिखे हैं हम रेनफॉल पैटर्न में हाँ लिख सकते हैं उसको वहां पर लिख दीजिए पस्मी विछोप जहां जहां आता है से वर्षा होता और अभी फसल के लिए लाबदाय के लिख सकते हैं लेकिन उसको आजयाविक संघात में नहीं लिखेंगे हम लोग कि लेन लिखेंगे अब आटिक स्ट्रेस में वहां पर रेनफॉल पैटर्न में आप लिख सकते हैं कि सीत कालीन वर्षा होती है विंटर सीजन में रेनफॉल होता है विचीज बेनिफीशेरी फॉर क्या है वह रभी क्रॉप्स आप जोड़ सकते हैं उसको चलिए अब देख यह बहुत इंपॉट्टरडं टॉपिक है जारघं में वर्षा अधारित क्रिशी डेट इसमें कोस्टन लिखिये क्या क्या कोस्टन आ सकता है and fresa question लिखिए लिए पहला कोस्टन लिखिये है पहला कोश्टन है कि वर्षा अधारित खे पहती क्या है इंट्रोडक्ष जरूर जानना चाहिए what do you mean by अग्ला क्वैक्षण पहला लिखे वर्सा पारीत कृषि का तात्पर क्या है वर्सा पारीत दे देगा वर्सा पारीत पारीत वर्ड समझते रही है तोवर्सा पारीत करशी का क्या तात्परे है what do you mean by rain fed agriculture दूसरा लिखिए जार्खंड में वर्षा अधारित यह वर्षा पारित क्रिशी का मुख्य कारण क्या है what do you mean by sorry describe about the main causes describe about the main causes of rain fed agriculture in जार्खंड दूसरा question लिख लिए फिर से मैं repeat कर रहा हूं दूसरा question जार्खंड में वर्षा पारित क्रिशी का मुख्य कारण क्या है ठीक है तीसरा लिखिए तीसरा जार्खंड में वर्षा पारित क्रिशी की मुख्य विसेस्ताओं का वर्नन करें describe about जार्खंड फिर से मिला है जार्खंड में वर्षा पारित क्रिसी की मुख्य विसेस्ताओं का वर्णन करें describe about important features of rain-fed agriculture in जार्खंड describe about important features in rain-fed agriculture of जार्खंड अब देखिए अब समझे इसको वर्षा पारित क्रिशी क्या है देखिए क्रिसी को फिर से जल की उपलब्धता जल की जल स्रोत के आधार पर कहिए water source water source के आधार पर हम लोग agriculture को culture को हम लोग दो भार में बाठते हैं एक हो गया सिंचित क्रिसी और एक हो गया वर्षा पारित क्रिशी या वर्षा आधारित क्रिशी ठीक है समझ गया इसको बोलते हैं कि इरीगेटेड एग्रीकल्चर और इसको बोलते हैं रेनफेड एग्रीकल्चर इंग्लिस में कहा जाता है कि यदि किसी प्रदेश में ध्यान से सुनिएगा यह एक क्राइटेरिया है यहां पर यदि किसी भी प्रदेश में जो कल्टी वेटेड जो कल्टी वेटेड एएडिया है मतलब जो क्रिसी योग भूमी है जिसमें क्रिसी की जाती है कल्टी वेटेड एडिया में 50% है ना तक यदि वाटर का सोर्स यदि जल का स्रोत कृत्रिम सिचाई है मतलब नदी तलाब नहर तलाब कुवां बोर्वेल यदि वो सबसे सिचाई किया जाता है 50% तो वो इरिगेटेड एगरे कल्चर हो जाएगा उस प्रदेश का और यदि 50 से जादा यदि वो क्या है पचास से जादा यदि क्या हो वहां की कृसी योग भूमी जो है कल्टीवेटेड एरिया में सिचाई जो है वर्सा से होती है वर्सा जलसे उसको बोलते हैं वर्सा पारित क्रिशी जैसे आप कह सकते हैं पंजाब पंजाब जो है इरिगेटेड एग्री कल्चर है वहां वहां एग्री कल्चर का में सोर्स जो है वो खृत्रिम सी चाहिए है artificial irrigation system main source is artificial irrigation system लेकिन जार्खंड की बात करते हैं तो जार्खंड में जो है वो 80 more than 80 near about 80% जो है वो खेती जो है वो क्या है वो आपका वर्षा पर डिपेंड है ठीक है तो इसी लिए जार्खंड की क्रिसी को हम वर्षा पारित क्रिसी बोलेंगे बना लिजे आप ठीक है क्राइटेरिया है कि 50% या उससे ज्यादा यदि सिचाई कृत्रीम स्रोतों से होता है if irrigation of cultivated area is done by artificial sources of irrigation and it is more than 50% then this agriculture is known as irrigated agriculture यदि क्रिसी योगे भूमी में सिचाई जो है का 50% या अधिक कृत्रीम स्रोत से होता है तो वहां की इस क्रिसी को सिंचित क्रिसी बोलते हैं और नहीं तो वो वर्षा पारित क्रिसी होगा पचास या पचास से अधिक यदि क्या हो वर्षा जल पर अधित आधारित हो तो वर्षा पारित क्रिसी हो तो आप यहां पर इसको चर्चा करेंगे कि जार्खन की क्रिसी वर्षा पारित तुशी है क्योंकि यहां पूरी खेती जो है वो क्या है वो वर्षा जल पर आधारित है